हाई, वेल्गों तो बाच चनल, इस बीडियो में स्वाल करेंगे क्वेशन नबर फाइव, फाइंड दिया हुआ है, लेंथ ये है आपका और ब्रेथ ये है, ठीक है, डेमेशन दिया हुआ है, और बोल रहा है कि स्क्वेर प्लेग्राउंड है एक, उसका जो एरिया है है, वह इतम सेम है, इक्वल है, एरिया आफ दिया हुआ है, तो बताएए कि उस स्क्वेर फिल्ड का साइड का लेंथ कितना होगा, तो यहाँ पर हम सॉल्व कर लेंगे, तो गीवन दैट, हमारा दिया हुआ है, गीवन दैट, area of the square playground square playground is equal to area of area of the rectangular field rectangular field ओके तो यहां पर area of the square field playground क्या होगा area of square question करते हैं length of side का square कर देते हैं तो length of side of the square playground का side होगा उसका square कर देंगे तो वो area हो जाएगा is equal to area of the rectangular field तो rectangular field यह कैसे निकलते हैं length into brace करते हैं मतलब कि 72 में में उपलाई कर देंगे 338 से अब बोथ sides में हम square root ले लेंगे तो length of side निकल जाएगा यहां पर निकल जाएगा 72 इंटू 338 अब दोनों को फेक्टराइज कर देंगे और पेर बना करके हम यहां पर calculate कर लेंगे तो 72 into 338 है यहां पर तो पहले हम क्या करते हैं 72 का factorization कर लेते हैं तो हम जानते है 72 में क्या होता है 98 जा क्या होता है 72 होता है मतलब कि 8 9 जा तो 2 into 2 into 2 into 3 हो जाएगा यहां पर 338 का क्या होता है तो हम यहां पर कर लेंगे 338 का factorization और इस पर जाएगा 2 से 2 अंजा 2 और यहां पर जाएगा 2,6 12 AND 2,9 13 और यहां 13 चला जाएगा 13 धर्टिन धर्टिन जा इसका मतलब कि यहां आएगा 2,13,13 मिंद्स यहां पर होगा 2 into 13 multiplied by 13 ओके इसका मतलब आप यहां ध्यान दीजेगा यहां वद पेयर किसका बन रहा है उसको बाहर निकालेंगे तो यहां बिएखेर बन रहा है और यह जो 2 है यह अकले नहीं है बलकि यहां पर भी 2 है तो यह दोनों का पेयर बन गया है है यहां पर और यह 3 का बन रहा है districts means 2 into यह वाला 2 जो मैंने circle में यहां बनाया है into 3 हो गया यह वाला उसके बाद से into 13 यह हमारा निकल गया इसको एल्ट से बाहर सारे numbers यहां हमार रपलाई कर लिए 4, 4, 3, 12 12, 13 जाया होता है 156 तो हमारा length of side का मिल गया 156 meter and this is your answer ओके, thank you so much for watching बाई